हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो पे हम स्पेसिफिकली ये देखेंगे आज इंट्राडे पे जो भी प्राइस एक्शन हुआ, जैसे कि कल हमारा प्रेडिक्शन के मुताबिक मार्केट ऐसे अप गया और उसके बाद जैसे कि मैंने टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को बता भी दिया था कि मार्केट आज आपका जो भी लॉन्ग पोजीशन है वो बुक कर लें, क्योंकि मार्केट आज नीचे जा सकते हैं। और उसके तुरंत बाद ही मार्केट ने एक अच्छा खासा लगभग 200 पॉइंट या उससे भी ज़्यादा का एक फॉल दे दिया। तो उसको हम कैसे वन मिनट और फाइव मिनट पे ट्रेड कर सकते थे और उसके माध्यम से कैसे हम 200 या उससे भी ज़्यादा पॉइंट इंट्राडे पे कमा सकते थे, वही आज हम देखने वाले हैं इस वीडियो पर। और उसके साथ साथ हम ये बड़े टाइम फ्रेम पर भी देखेंगे कि इधर मार्केट पे ये जो तीन पॉसिबिलिटी मैं डिस्कशन किया था NIFTY पे, उनमें से कौन सी पॉसिबिलिटी ज़्यादा लाइकली है मार्केट को अप या डाउन जाने के लिए। और ये सब जो भी मार्किंग है ये सब कुछ है as per Elliott wave theory. तो चलिए देख लेते हैं Elliott Wave theory का बेसिक्स क्या होते हैं, और फिर मैं जाकर आप लोगों को दिखाऊंगा कि NIFTY पे आज कैसे हम लॉजिकली 200 से ज़्यादा पॉइंट कमा सकते थे। Normally as per Elliott wave theory market ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे पांच सब वेव पे आगे बढ़ते हैं, जिसके अंदर first wave, third wave and fifth wave होते हैं आपका मेन ट्रेंड। उसके अंदर और पांच सब वेव्स रहते हैं, जहां पर second wave and fourth wave होते हैं आपका एक प्रॉफिट बुकिंग जोन। इसके अंदर तीन सब वेव रहते हैं जिसका हम नाम दे देते हैं ए बी सी। तो चाहे हमारा मेन ट्रेंड वो अगर अप साइड पे हो या डाउन साइड पे, उसके अंदर ऐसे पांच सब वेव रहेगा और ये पांच सब वेव पे एक मेन ट्रेंड यानी कि एक साइकिल खत्म होते हैं, फिर मार्केट ऐसे ए बी सी करके नीचे आने का प्रयास करते हैं। तो अभी चलिए हमारा मेन चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कि इस थ्योरी का मैं कैसे एप्लीकेशन किया हूँ। यह है NIFTY का डेली टाइम फ्रेम। इधर जैसे कि मैंने कल भी आप लोगों के साथ डिस्कस किया था, इधर अभी भी मुझे लग रहा है मार्केट जो है ये बड़ा का जो फॉल है ये ए है, ये हो गया आपका बी, और ये जो है ये आपका सी वेव के लिए मार्केट नीचे आ रहा है। बी वेव एक्चुअली ये ट्रायंगल का जो अंदर पांच सब वेव रहते हैं ये इधर ही खत्म हुआ है, तो ये बी एक्चुअली इधर खत्म हुए हैं और उसके बाद ये सी के अंदर वन है, टू थ्री फोर फाइव करके अभी भी नीचे आने का एक प्रयास कर सकते हैं। यानी कि मार्केट पे अभी भी मैं थोड़ा हायर टाइम फ्रेम पे न्यूट्रल टू बीआरसी हूँ और अगर मैं अपना काउंट किसी कारण बदल रहा हूँ तो ऑब्वियसली मैं आप लोगों को बता देना चाहूँगा, लेकिन अभी के लिए मेरा व्यू जो हायर टाइम फ्रेम पे सेम ही है। और किसी कारण ये ना हुआ यानी कि NIFTY इतना बीआरसी अगर ना भी गया तो कैसे ये न्यूट्रल जाएगा, उसके लिए मैं ऐसा कुछ पॉसिबिलिटीज़ भी आप लोगों को दिखा चुका हूँ। तो तब जाकर मैं ये दो पॉसिबिलिटीज़ डिस्कशन करूँगा जब मैं देखूंगा कि इधर से मार्केट और नीचे नहीं आ सकता। तो चलिए अभी थोड़ा वन आवर या फिफ्टीन मिनट्स का टाइम फ्रेम पे चलते हैं। यह NIFTY का पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम। इधर मैंने कल भी आप लोगों के साथ डिस्कस किया था वन आवर के साथ साथ पंद्रह मिनट पर भी कि ये डब्ल्यू हो गया, ये एक्स हो गया, देन ये जो है ये वाई के लिए मार्केट अभी क्या करेगा, अभी थोड़ा ऊपर जाने का प्रयास करेगा। तो मार्केट जो है ये अभी ये वाई के लिए जा रहे हैं। अब इधर एक चीज जो है बहुत सारे लोगों को दिक्कत होता है, वो होता है साइकोलॉजी। बहुत सारे लोगों को लगता है ये जो कल मैंने डिस्कशन किया था, जो लोग कल का नहीं वीडियो नहीं देखे काइंडली देख लेना, इस वाई के अंदर क्या होता है तीन सब मैंने एक्सपेक्ट करने के लिए बोला था ए बी सी। तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये जो है इधर से सपोज की मार्केट इधर से इधर तक 500 पॉइंट सपोज के चले आए, तो इधर से और 200 पॉइंट जाएगा तो हमारा ये वाई का टारगेट हिट हो जाएगा। तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि इधर तक अगर चले आए तो इधर से डायरेक्टली और 200 पॉइंट तो ऐसे ही चला जाएगा। नहीं, मार्केट ऐसा नहीं चलता। इसके अंदर ये ए बी सी बनाकर ऐसा जा सकते हैं अगर इसको जाना है तो। और अगर किसी कारण नहीं गया, फेलियर हो गया या फिर हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया तो वो अलग बात है। बट नॉर्मली क्या होता है कि मार्केट जो है बहुत सारे लोगों को लगता है 500 पॉइंट इतना ऊपर एक बार में चले आए तो इसके बाद क्या होगा, ये जो 200 पॉइंट है ये भी अभी के अभी और 200 पॉइंट चला जाएगा। ये मानसिकता ही गलत है, क्योंकि इस वाई के अंदर ये जब मैं बोलता हूँ ए बी सी होते हैं और ए और सी नॉर्मली आपस में बराबर होते हैं, ये ए और ये जो सी वेव है आपस में बराबर होते हैं। तो इधर क्या करेगा, इस 200 पॉइंट को जाने के लिए ये पहले क्या करेगा, 300 पॉइंट का एक ड्रॉप लेगा, फिर जाकर ये शायद 200 पॉइंट जाने का प्रयास करेगा। ये एक पॉसिबिलिटी आप बोल सकते हैं। तब जाकर ये ए भी 500 पॉइंट का होगा और ये जैसे कि 300 मतलब 300 पॉइंट नीचे आए हैं फिर, और ये जो 200 पॉइंट एक्स्ट्रा गए तो तब भी ये भी 500 का हो जाएगा, तब ए और सी बराबर होते हैं। तो बहुत सारे लोगों को लगते हैं नहीं ये 500 पॉइंट चले आए हैं तो और 100 या 200 पॉइंट तो ऐसे ही चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। ये मानसिकता के कारण बहुत सारे लोग बहुत बड़े बड़े अपॉर्चुनिटीज मिस किए हैं। जैसे कि इससे पहले ये जो निफ्टी जब था इस पर्टिकुलर जगह पे, तब हमारा प्रेडिक्शन था निफ्टी इधर से नीचे जाएगा, इस लो को तोड़ेगा। इधर जब था तब भी हमारा प्रेडिक्शन था इस लो को तोड़ के भी मार्केट और नीचे जाने का प्रयास करेगा। ये मैं आप लोगों को लगातार बोलते आ रहा था, तब मेरा काउंट कुछ W X Y X Z ऐसा ही कुछ था। तो बहुत सारे लोगों ने क्या किया, इधर चले गए तो लोगों को लग रहा था इतना सही तो बस है बात है, इससे ऊपर ऐसे ही चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। मतलब इधर से मार्केट अगर इधर सपोज की 1500 पॉइंट चले आए तो इसका मतलब इधर से और जो 200 या 300 पॉइंट बाकी है वो तो बस ऐसे ही ऑल टाइम हाई पे चला जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। फिर इधर भी जब आया था तो बहुत सारे लोगों को लग रहा था मैं बियरिश हो गया, बट बहुत सारे लोगों को लग रहा था इधर से ये वाला टॉप को तोड़ेगा फिर ये वाला टॉप को तोड़ के ऑल टाइम हाई पे चला जाएगा। तो मैं ये बोलूँगा कि नहीं, मार्केट ऑल टाइम हाई के नज़दीक आ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट अपना पैटर्न भी खत्म नहीं करेगा, ऐसे ही चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। वो भी इतना डेली या बड़ा टाइम फ्रेम पे बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता। तो मीडियम टर्म पे जैसे कि मैं बोल रहा था, इधर से मार्केट में भी ये जो अपना वाई वेव है सोलह हज़ार दो सौ के आसपास तक खत्म करने के लिए अभी तक जाएगा। मुझे अभी के लिए एट द लिस्ट ये ऐसा नहीं लग रहा कि ये जो है ये ए बी सी होकर वाई इधर खत्म होगा, ये एक दूसरा पॉसिबिलिटी हो सकते हैं, बट अभी के लिए मार्केट ऐसा नहीं लग रहा। मुझे लग रहा है इधर जो एक टॉप बनाए हैं, ये टॉप का बात मैं टेलीग्राम चैनल पे ऑलरेडी बता चुका था, बट मैं आप लोगों को ये दिखाऊंगा कि ये पर्टिकुलर जगह ये नॉर्मली वाई होना नहीं चाहिए, वाई के लिए और थोड़ा ऊपर जाना चाहिए, क्योंकि ये अगर डब्लू और ये जो वाई होते हैं ये price wise plus time wise दोनों का दोनों वाइज आपस में बराबर होते हैं। तो इधर मैं इस पर्टिकुलर जगह से इस जगह तक अगर मैं देखूं कि आप ये डब्लू वाला जो है ये इतना बड़ा बने हैं, तो इधर से ये वाई इतना छोटा बनेगा और वो भी इतना कम प्राइस वाइज बनेगा, ऐसा मुझे नहीं लग रहा। तो इसीलिए मेरा एक्सपेक्टेशन है कि ये डब्ल्यू आई मीन वाई के अंदर क्या हो गया, ए हो गया, वाई के अंदर अभी बी के लिए आ रहा है, वाई के अंदर सी के लिए जाएगा। ये मेरा अभी भी मेन काउंट है जो अप साइड पे है, जो मैं आप लोगों को लगातार बताते भी जा रहा था कि मार्केट जो है अभी ये वाला जो लो है इसको नहीं तोड़ेगा, तो अभी मेरा व्यू ऐसा है। बट इधर एक दूसरा पॉसिबिलिटी अगर किसी कारण मैं गलत हो गया तो जो हो सकता है ये ए बी सी मिलाकर वाई इधर खत्म हो गया, बट इसका चांस अभी भी मुझे कम लग रहे हैं। तो हमारा मेन काउंट यानी कि मेन डायरेक्शन है कि मार्केट जो है इधर से और थोड़ा ऊपर जाएगा और सोलह हज़ार दो सौ का जो टारगेट है उसको हिट करने के लिए जाना चाहिए। अभी के लिए मुझे यही लग रहे हैं। और bank NIFTY पर भी मोरलेस मेरा व्यू सेम ही है। bank NIFTY पर भी मैं कल बोला था कि NIFTY जो करेगा bank NIFTY वही करेगा, तो ये भी सेम वे पे ऐसा जाने का प्रयास करेगा, मुझे अभी भी वही लग रहे हैं। bank NIFTY पे मैं कुछ अलग नहीं बोलूँगा, बट इधर एक चीज़ जिसको लेकर मैं थोड़ा सोच रहा था वो ये है कि ये अगर ए है, ये अगर बी हो रहा है, तो ये ए जो है मुझे लग रहा है कि ये पाँच वेव पे नहीं हुआ। ए कभी कभी तीन वेव पर भी होते हैं, कभी पाँच वेव पर भी होते हैं। इधर ए तीन वेव पर होते हुए मुझे लग रहे हैं। तो ए अगर तीन वेव पर हुआ तो बी क्या करेगा, बी क्या करते हैं नॉर्मली ए जहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट है उसके आसपास तक चले जाते हैं, देन सी के लिए मार्केट ऐसा चले जाते हैं। बी के अंदर नॉर्मली तीन सा वेव होते हैं, देन सी के अंदर पांच होते हैं, ऐसा चले जाते हैं। तो मार्केट उस हिसाब से भी इतना नीचे तक आने के बाद भी सही ऊपर जाने का प्रयास कर सकते हैं, अभी भी मुझे वो लग रहे हैं। बट ये पूरा का पूरा एक कॉम्प्लेक्स और करेक्टिव वेव है, तो इसीलिए मैं बोलूँगा जो लोग सेफ ट्रेडर है वो अभी इंट्राडे ही करे। तो अभी तक मेरा मिड टर्म का जो पॉसिबिलिटी मुझे लग रहा है अभी भी आप है, शॉर्ट टर्म पे ये डाउन था और देन लॉन्ग टर्म पे अगर बोले तो अभी भी थोड़ा डाउन ही है। तो अभी चलिए NIFTY का वन मिनट और फाइव मिनट का ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी के माध्यम से देखते हैं कि कैसे हम आज पूरा दिन पे ये जो राइज हुआ था और ये जो फॉल हुआ था इसको हम कैसे ट्रेड कर सकते थे। ये वन मिनट और फाइव मिनट का ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी दिखाने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा। ये जो टेलीग्राम चैनल जो आप लोगों का रिक्वेस्ट से ही मैंने खोला हूँ, तो उधर देखिए ये नाइन थर्टी टू पे मैं आप लोगों को क्या बोला था कि शॉर्ट टर्म जो ट्रेडर्स है वो क्या करेगा, लॉन्ग साइड पे अपना जो प्रॉफिट है वो बुक कर जाएगा, क्योंकि आज पूरा दिन पे मतलब विद इन टू डे मार्केट क्या कर सकते हैं कि एक घूम सकते हैं, एक टॉप बना सकता था। क्योंकि नॉर्मली ये वाई वेव जो होते हैं जिसके अंदर मैं बोल रहा था वाई के अंदर ए बी सी करके ही ना जाएगा, ऐसा तो नहीं कि वाई जो होते हैं ऐसा चला जाएगा, ये मानसिकता लेकर चलना ही गलत था, इसीलिए मैंने बता भी दिया था। क्योंकि और बस सोलह हज़ार तो ये चला गया था और हमारा टारगेट क्या था sixteen hundred, sixteen thousand two hundred, तो ये डायरेक्टली और दो सौ पॉइंट है, मतलब ऐसे ही चला जाएगा, पाँच सौ पॉइंट आ गए तो ऐसा नहीं होगा। तो इसीलिए मैंने आप लोगों को बता दिया था और उसके बाद देखा मार्केट आज ने कैसे एक शार्प फॉल भी दिया, उसको आप हम कैसे ट्रेड करेंगे वो भी देखेंगे। बट आप लोगों को अगर लाइव मार्केट पे मेरा व्यू चाहिए तो काइंडली इस टेलीग्राम चैनल पे Elliott Wave NIFTY नाम से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। मैं कमेंट बॉक्स पे भी इसका लिंक दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मैं इसका लिंक ऑलरेडी दे चुका हूँ। तो अभी चले NIFTY का वन मिनट का चार्ट को और फाइव मिनट का चार्ट को लाइव देखते हैं। तो ये है NIFTY का वन मिनट का चार्ट। इधर आज अगर देखना चाहेंगे आज मार्केट गैप अप खोला और हमारा प्रेडिक्शन भी अप साइड पर ही था, आई थिंक आप लोगों को याद होगा। और इधर अगर आप लोग पोजीशन लेना चाहेंगे तो इधर एकदम मार्केट ने क्लियर एक डायरेक्शन आप लोगों को दिया था। ये जो जगह था इधर एकदम क्लियर एक ए बी सी हुआ था, क्योंकि हमारा मेन ट्रेंड अभी तक क्या था, जो मेरा मेन ट्रेंड था वो ये था कि अप साइड पे जाएगा। और अप साइड पे मैंने क्या बोला, वन टू थ्री फोर फाइव होते हैं और ये जो मतलब उसका बीच बीच में ये जो रिएक्शन आते हैं जो एक पॉकेट बनाते हैं उस पॉकेट के अंदर ए बी सी होते हैं, ए बी सी ऐसा, मतलब इसको अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो ऐसा होते हैं, ठीक है। तो इधर ये क्लियरली ए बी सी हुआ था और उसके बाद मार्केट इधर से चला गया। ओबियसली इसको कैसे ट्रेड करते हैं वो भी मैं बता देता हूँ, बट अभी के लिए मैं बोलूँगा ये ए बी सी था और इधर जो ये ए है, ये अगर हमारा बी है तो ये सी जो है ये नॉर्मली क्या होते हैं आपस में बराबर होते हैं।
तो ये जो पार्टिकुलर जगह इधर देखिए ये वन लिखा हुआ है, यानी कि एक सिमेट्री अचीव किया, ये ए और सी लगभग आपस में सिमेट्री अचीव किए हैं। मतलब ये सी जो है ए का एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट तो नहीं हुआ, बट एटलीस्ट नाइन्टी परसेंट के आसपास तक ये गया था। उसके बाद इधर से मार्केट अप साइड पे जाने का प्रयास किया। तो उस हिसाब से अगर आप चाहें तो आप इधर से भी बाई कर सकते थे, स्पेशल ये वाला जो ग्रीन कैंडल है इसके ऊपर। बट एक्चुअली आज हमारा जो ट्रेड था वो क्या था, जैसे कि मैं बता भी चुका हूँ कि हमारा एक्चुअल ट्रेड आज अगर किसी तरफ होना चाहिए था वो होना चाहिए था डाउन साइड पे। ओके, तो इधर जो है मार्केट ऐसा चलते ही जा रहे हैं, चलते ही जा रहे हैं। तो ये पार्टिकुलर जगह मैं आप लोगों को क्या बता चुका था इससे पहले, मैग्नीट्यूड वाइज कितना होते हैं, शार्पली आप जाते हैं और आप साइड पे देखें और क्या करते हैं, धीरे धीरे आप जाते हैं। तो इधर जो है ये वाला तो शार्प जगह था, बट इसके बाद ये जगह जो है ये एक टॉप बनाया नीचे आया, टॉप बनाया नीचे आया, टॉप नीचे टॉप, मतलब ऐसा करके चल रहा है। यानी कि इसमें एक बहुत अच्छा खासा पावर जो इधर था गैप अप पे था, या फिर उसके बाद ये पार्टिकुलर जो जगह पे था वो वाला स्टाइल यानी कि वो वाला स्पीड वो वाला तेजी के साथ ये ऊपर नहीं जा पा रहे हैं। तो ऑब्वियसली इधर जो बनने का पॉसिबिलिटी है वो एक ही होगा, एक एंडिंग डायगोनल, ये बनने का एक पॉसिबिलिटी मुझे लग रहा है। अब बहुत सारे लोग मुझे चार्ट भेज रहे हैं इस जगह से या फिर इस जगह से भी एंडिंग डायगोनल मार्क करने का कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं करना है, एंडिंग डायगोनल कहीं से भी मार्क कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इसके लिए मैं क्या बताना चाहूँगा, इसके लिए मैं आप लोगों को बोलूँगा जब ऐसा मार्केट अप साइड पे जा रहे हैं और you don't know कि कहाँ से एंडिंग डायगोनल मार्क करें, इसके लिए आप थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम जैसे कि ये टू मिनट, फाइव मिनट या थ्री मिनट पे आप लोगों को चले जाना है और देन इधर आई थिंक आप लोगों को अभी क्लियरली दिख रहा होगा। तो मैंने क्या किया था, इधर फाइव मिनट का चार्ट पे चला गया था NIFTY का, देन जाकर ये सब कुछ मार्क करने का कोशिश किया था। तो इधर आई थिंक आप लोगों को क्लियरली दिख भी रहा होगा कि ये पार्ट, ये पार्टिकुलर जगह से मैं अगर कुछ इस तरीके से मार्क करूँ तो maybe here is a good possibility ये जो है मेरा एक एंडिंग डायगोनल जैसा पॉसिबिलिटी है। अब एंडिंग डायगोनल जो होते हैं उसमें क्या होते हैं, कितना सब वेव होते हैं, मैं बहुत बार बता भी चुका हूँ, आप लोगों को याद होना चाहिए। ये एक दो तीन चार एंड ये जो है आपका पाँच, ये पाँच सब वेव होगा। फिफ्थ वेव के ऊपर रहेगा हमारा स्टॉप लॉस एंड हमारा जो एक्चुअल एंट्री होना चाहिए था, ये जो फोर्थ पॉइंट का ये जो ब्रेक होगा, ये फोर्थ पॉइंट का जो ब्रेक होगा प्राइस ब्रेक पे इधर एक्चुअली होना चाहिए था हमारा एंट्री। तो इसको मैं रेड बना देता हूँ, तो ये रेड जगह पे हमारा एक्चुअली एंट्री और ब्लैक जगह का मतलब स्टॉप लॉस है और टारगेट किस हिसाब पे हो सकते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। टारगेट जो होना चाहिए था वो होना चाहिए था इस वेव वन का स्टार्टिंग पॉइंट पर। अब वेव वन जब एंडिंग डायगोनल बनते हैं उसके अंदर सब स्ट्रक्चर जो रहते हैं ना वो होते हैं three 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 वाला, मतलब ये वेव वन के अंदर भी टू थ्री फोर फाइव ये हर किसी के अंदर तीन वाला सब वेव है। तो अगर आपको लग रहा है कि ये पार्टिकुलर जगह से ये एक दो तीन बने तो इस जगह पे आपका एक्चुअली टारगेट होना चाहिए था, मिनिमम टारगेट की बात मैं बोल रहा हूँ। और किसी को लग रहा होगा नहीं ये पार्टिकुलर जगह, तो इधर भी उस हिसाब से आप बेस कर सकते हैं कि ये ए बी सी ऐसा भी बने हैं, तो क्योंकि वो वन जो होते हैं इतना बड़ा भी बांधते हैं कभी कभी, तो उस हिसाब से इधर टारगेट होना चाहिए था। बट मैं क्या करूंगा, मैं इतना बड़ा टारगेट पहले से नहीं लूंगा। ये वाला जो टारगेट है जो लगभग आपका पंद्रह हज़ार नौ सौ तिरसठ के आसपास है, इस पार्टिकुलर जगह के आसपास तक मैक्सिमम मार्केट जाएगा, ये हमारा एक प्रेडिक्शन हो सकता था।
ये मैं मिनिमम बोल रहा हूँ क्योंकि इधर से तो एटलीस्ट थ्री वेव I think आप लोगों को भी क्लियरली दिख रहे हैं, तो उस हिसाब से ये मिनिमम इधर तक आएगा और उसके बाद ये जितना जाएगा नीचे हम उसको काउंट करते हुए चलेंगे कि वो कौन सी वेव पे जा रहे हैं और कितना जा सकते हैं और किस तरह से हम आज इससे इंट्राडे पे स्कैल्पिंग पे 200 पॉइंट से ज़्यादा कमा सकते थे, यानी कि NIFTY का 50 का लॉट पे 200 पॉइंट इंट्राडे पे कितना होते हैं आप लोग खुद उसको कैलकुलेट कर ले। तो अभी चलिए ये जो है इधर जब इसको ब्रेक करेगा हमारा एंट्री होगा, ये होगा हमारा स्टॉप लॉस। तो चलिए अभी देखते हैं कि ये जगह पे मार्केट क्या क्या एक्चुअली इधर से एंट्री हुआ। अब हम क्या करते हैं, बड़ा टाइम फ्रेम वाइज हमारा टारगेट बड़ा तो रख सकते हैं, बट छोटा टाइम फ्रेम वाइज हम ट्रेल करते हैं, छोटा टाइम फ्रेम वाइज हम एक्चुअली एंट्री लेते हैं और एग्जिट भी। तो मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने आप देखेंगे तो इधर से मार्केट ने इस जगह पर चले आए, देन इधर से एक शार्प बाउंस दिया एंड इस जगह से फिर से ये नीचे चले आए। तो इधर आपको एक्चुअली इधर या इधर भी इस कैंडल पर भी आपको एंट्री हो जाना चाहिए था। तो आपको एक्चुअली ये सब जो भी कैंडल्स है इसके आसपास तक कहीं पर भी एंट्री हो जाना चाहिए था NIFTY का 1 मिनट का चार्ट पे, क्योंकि हम छोटा टाइम फ्रेम वाइज एंट्री और एग्जिट लेंगे तभी जाकर हम जो भी मूवमेंट है उसका 90% या उससे भी ज्यादा कैप्चर कर पाएंगे, कभी कभी 100% भी। तो इधर तक मार्केट ने आया एंड मार्केट ने देन ऊपर जाने का प्रयास कर रहे हैं। अब ये जो एंडिंग डायगोनल जहां पर भी बांधते हैं उसके बाद का जो फॉल होते हैं ना वो बहुत ही शार्प होते हैं, चाहे ट्रायंगल हो या एंडिंग डायगोनल। तो अभी देखते हैं कि इसके अंदर ये जो शार्प फॉल होते हैं इसके अंदर नॉर्मली 5 सब रहेगा, मिनिमम की बात बोल रहा हूँ। तो इसको अगर मैं 1 मानूं, इसको अगर मैं 2 मानूं, देन ये जो थर्ड वेव होगा क्या मैं इसको थर्ड, इसको फोर्थ, इसको फिफ्थ मान सकता हूँ या नहीं? और मैं क्यों मान रहा हूँ वो भी दिखाता हूँ। ये जो थर्ड वेव होते हैं थर्ड के अंदर नॉर्मली 5 सब वेव रहते हैं, तो इसको मैं 1 2 3 4 5 ऐसा क्या मान सकता हूँ, हाँ या ना? और इधर जो है ये 2 और 4 पे एक ऑल्टरनेशन हुआ भी है, यानी कि 2 कम समय पे बने हैं तो 4 बहुत ज़्यादा समय पे बने हैं, 2 प्राइस वाइज कम गए हैं तो 4 प्राइस वाइज बहुत ज़्यादा ऊपर चलेगा, यानी कि ज़्यादा शार्प भी हुआ है। तो 2 और 4 पे एक ऑल्टरनेशन भी आपको देखने को मिल रहा है। तो ये क्लियरली हमारा 1 2 3 4 5 है जो थर्ड वेव के अंदर है, तो मुझे यही लग रहा है। तो अब बात ये होता है कि मार्केट जो है ये कितना सब वेव पे नीचे जा रहा है। मार्केट 5 सब वेव पे नीचे गया। अब 5 सब वेव किसके अंदर होते हैं? नॉर्मली वेव 1 के अंदर होते हैं या फिर वेव ए के अंदर। तो ये अगर सपोज कि 1 और ए क्या है, मैं इस पे जाना नहीं चाहता। ये अगर मेरा सपोज कि 1 है या ए भी हो सकते हैं, ये आखिरी तक हमको दिख जाएगा, बट मैं इसको 1 भी मान सकता हूँ, ए भी मान सकता हूँ। तो 1 है तो 2 के लिए ऊपर जाएगा, ए है तो बी के लिए ये ऊपर जाएगा। तो इसको मैं अभी के लिए ये 1 मार्क कर रहा हूँ, ये 2 के लिए मार्केट अप साइड पे जाएगा, ये मैं देखने का कोशिश करूंगा। देन 3 4 5 के लिए मार्केट नीचे आने का प्रयास करेगा, ये एक पॉसिबिलिटी मैं मार्क करना चाह रहा हूँ। और नहीं तो इसको हम ए बी सी भी मार्क करेंगे। बट इधर एक चीज जो बहुत सारे लोगों को गलतफहमी है कि मार्केट नीचे की साइड पे जा रहे हैं तो उसका मतलब ये ए होगा, ये बी होगा, ये सी होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये 1 2 3 4 5 करके भी मार्केट नीचे की तरफ जा सकते हैं। तो बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको ए, इसको बी, इसको सी मार्क करके चलते हैं, ऐसा जरूरी नहीं है, ठीक है। मार्केट 1 2 3 4 5 करके नीचे की तरफ भी अपना मेन ट्रेंड दे सकते हैं। तो हमारा एक्चुअल एंट्री इधर था, तो इसको अगर मैं वेव 1 मार्क करूं या ए मार्क करूं तो बी और 2 कहां तक आना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए ये 61.8% तक। अगर ये शार्पली चला गया तो ये इधर तक भी जा सकते हैं और उसके पहले कभी कभी मार्केट जो होते हैं ये 38.2% तक भी वो एक टू बांधते हैं। बहुत सारे लोगों को लगता है नहीं ये 61.8% ही जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। तो ये वन है, ये टू है, देन इधर से मार्केट क्या करेगा, थर्ड के लिए मार्केट जो नीचे चला आएगा। तो इधर से मार्केट क्या किया, ये थर्ड के लिए बहुत नीचे तक चला आया। अब बात यह है कि ये जो थर्ड जो है ये कहाँ तक बनेगा, अगर ये थर्ड हो रहा है या फिर सी भी हो रहा है तो मिनिमम जो जाना चाहिए ये 100% तक मिनिमम आना चाहिए, नहीं तो ये काउंट ही गलत हो जाएगा। नॉर्मली यही सबसे बड़ा पॉसिबिलिटी रहते हैं। और उसके बाद एक्चुअली जो जाते हैं ये 1.618% और अगर कभी कभी एलोंगेटेड टाइप का कुछ हो गया, मतलब बहुत बड़ा कुछ बन गया, तो ये 2.618% तक मार्केट जा सकते हैं। तो चलिए अभी देखते हैं कि इसको दो मिनट का टाइम फ्रेम पर कि ये जो है ये कहाँ तक जा सकते हैं। इधर से मार्केट जो आया ये 100% पे रोकने का नाम ही नहीं लिया, कोई ग्रीन कैंडल बनाना भी नहीं। तो उसके बाद ये 161 पर आया, बट इधर भी कोई रोकने का नाम नहीं ले रहा और नीचे जा रहा है। अब ये जितना नीचे जाएगा इसको ट्रेल करना पड़ेगा। अब इस पार्टिकुलर जगह जो है इधर क्या किया इसने, जो मुझे लग रहा था इधर भी एक एंडिंग डायगोनल जैसे एक पैटर्न बनाया एंड देन मार्केट इधर से एक रिवर्स कर रहे हैं। अब ये एंडिंग डायगोनल जो होते हैं ये थ्री के अंदर जो पांच सबवेव होगा ना, तो उस पांच सबवेव का फिफ्थ सबवेव पे आ सकते हैं, ठीक है। ये थर्ड के अंदर भी तो पांच सबवेव होगा, एक दो तीन चार पांच, तो इस पांच में मतलब फिफ्थ पे ये आ सकते हैं। तो maybe here is going to be my third. ये अगर हमारा थर्ड है तो फोर्थ वेव जो होगा वो कहाँ तक होगा, वो इसके ऊपर जाएगा। फोर्थ वेव कहाँ तक होता है उसको भी हम फिबोनाची से पहले से ही पता लगा सकते हैं। अब ये फोर्थ जो होते हैं वो एक्चुअली इधर से मैं अगर मार्क करके इधर तक लूँ, ये जीरो से थ्री का कितना परसेंट जाएगा, ये नॉर्मली जाते हैं ये टू थ्री सिक्स परसेंट या उससे ऊपर गया, नॉर्मली थ्री एट टू परसेंट तक नॉर्मली मार्केट जा सकते हैं। तो इधर तक ये जो है मार्केट इस जगह पे गया, एग्जैक्टली 0.236% को टच किया, इधर से नीचे आ रहा है। अब बात ये होता है कि ये जो फिफ्थ वेव होगा वो कहाँ पर खत्म होगा, क्योंकि तब जाकर हम इसको एग्जिट करेंगे। हमारा एक्चुअल एंट्री इस जगह पे हुआ था, ये फोर्थ को जब ब्रेक किया था, और एक्चुअली अभी तक मैं इसको ट्रेल करते जा रहा हूँ। तो वो होता है ये जीरो से ये थ्री तक हम लेंगे, देन ये फोर्थ तक अगर ले लिए, मतलब फिबोनाची ये जो एक्सटेंशन वाला है इस एक्सटेंशन टूल का इस्तेमाल करके, तो ये जो होते हैं नॉर्मली होते हैं 0.618% तक नॉर्मली जाते हैं, ये हमारा एक प्रेडिक्शन रहते हैं। तो देखते हैं मार्केट इधर से कितना नीचे जाएगा, ये 0.618% तक जाएगा कि नहीं जाएगा, और ये जो फिफ्थ वेव होगा इसके अंदर भी पांच सब वेव ऐसा रहते हैं, ठीक है। तो पांच सब वेव भी इधर दिखना चाहिए। तो ये जो है एक दो हो गया, अभी थर्ड पे चल रहे हैं, देन ये फोर्थ के लिए जा रहे हैं, देन फिफ्थ के लिए, और एक वे पे मार्केट नीचे आएगा, यही मुझे लग रहा था। तो इधर जो है मुझे जो दिख गया कि ये वन टू थ्री फोर हो गया। अब ये फिफ्थ के लिए जब आ रहा था तभी जाकर ये हमारा पूरा दिन पे मार्केट क्लोज हो गया। तो आज का जो भी ये मार्केट का प्राइस एक्शन हुआ वो वन साइडेड पे इतना अच्छा खासा मूव था, और मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर भी बताया था और यूट्यूब पे भी मैं इसको पोस्ट भी कर दिया था। बट आप लोग टेलीग्राम पे या यूट्यूब पे अगर क्लियरली फॉलो करते तो आप लोगों को पता चलता कि आज जो है मार्केट एक टॉप बनाकर एक नीचे आने का प्रयास कर सकते हैं।
और ये पार्टिकुलर जगह जहाँ तक मार्केट ने क्लोज हो रहा था 15,800 पे, और हम एक्चुअली एंट्री ले चुके थे इस पार्टिकुलर जगह पे 16,000 पे, तो लगभग हमारा 200 पॉइंट इधर से हम क्लियरली कमा सकते थे। ये जो पूरा का पूरा फॉल था इसको हम लॉजिकली क्लियरली कमा सकते थे, क्योंकि इतना शार्प फॉल तभी आते हैं जब एक एंडिंग डायगोनल बनते हैं। तो एक एंडिंग डायगोनल बना, देन इधर से मार्केट जो है थोड़ा नीचे आने का प्रयास किया। तो इसको आप ऐसे 1 2 3 4 5 मार्क करके भी आप इसको आराम से ट्रेड कर सकते थे। अब बहुत सारे लोगों को लगेगा कि ये पार्टिकुलर जगह इसको मैं पहले बोला था 1 और ए, तो अभी मैं ए का पॉसिबिलिटी क्यों डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली ये 1 2 3 4 5 मुझे दिख गया, इसीलिए शायद मैं दिन का अंत पे ये तो बोल सकता हूँ, लेकिन इस जगह पर क्या मुझे पता चल सकता था? हाँ मुझे पता चल सकता था। वो कैसे वो मैं बता देता हूँ। देखिए ये 5 सबब पे मैं इसको ए मार्क करूँगा, सपोज कि ये मेरा ए है, तो ये क्या हो जाएगा, जो आप राइज जिसको मैं 2 मार्क कर रहा हूँ बी हो जाएगा, देन ये सी के लिए मार्केट को नीचे आना पड़ेगा। अब ये ए बी सी मिनिमम इधर तक होगा, थोड़ा और ज़्यादा जाएगा इधर तक होगा नॉर्मली। तो ये जो बड़ा टाइम फ्रेम पे जो एक्चुअली राइज हुआ, जो 15 मिनट या आधे घंटे का टाइम फ्रेम पे ये जो बड़ा राइज जिसको मैं एक्चुअली बड़ा वाला ए मार्क कर रहा हूँ, और भी बहुत ही एक बड़ा वाला वाई के अंदर का ए है, देन ये बी होगा, देन ये सी होगा, तो ये क्या हो जाएगा, बी को इधर ही खत्म हो जाना पड़ेगा, जो कि एक बहुत ही छोटा बी होगा। तो इसीलिए मैं इसको मार्क नहीं करना चाह रहा हूँ। यहाँ तक कि इसको मैं अगर डब्ल्यू मार्क करूँ तो तब भी इसको मैं इतना छोटा एक्स नॉर्मली नहीं मार्क करना चाहता, इतना छोटा होता नहीं। अब जिस टाइम फ्रेम पे देख रहा हूँ, जिस डिग्री के बाद मैं कर रहा हूँ, उस डिग्री वाइज अगर आप देखना चाहेंगे तो क्या सच में आप लोगों को ये लग रहा है कि ये पार्टिकुलर जगह है, ये अगर सपोज कि मेरा ए है तो बी जो होगा इतना सा बी बन जाएगा, फिर ये सी के लिए चला जाएगा, नहीं होगा ना। तो ये बड़ा टाइम फ्रेम के साथ छोटा टाइम फ्रेम पे जब आप मिलाकर ट्रेड कर रहे हैं, आपको पता चलना चाहिए कि ये ए बी सी इतना छोटा होना नहीं चाहिए। तो इसीलिए मैं इसको मार्क किया कि ये मे भी मैं ए बी सी होकर इधर बी खत्म होगा, क्योंकि बी के अंदर भी ए बी सी रहते हैं, तो बी हो जाएगा, देन ये सी के लिए मार्केट जो है बहुत ऊपर तक चला जाने का प्रयास करेगा। और किसी कारण उसका, जैसे कि मैंने बड़ा टाइम फ्रेम पर भी आप लोगों को दिखाया कि किसी कारण ये फेल हो गया तो मे बी देन इधर से डायरेक्टली नीचे जा सकते हैं, बट ये मेरा ऑल्टरनेट काउंट है, मतलब एक दूसरा पॉसिबिलिटी है जो अभी भी मुझे नहीं लग रहा कि ये बहुत ही सही पॉसिबिलिटी होगा। तो आई होप कि आप लोगों को बहुत अच्छा खासा लर्निंग मैं दे पाया हूँ, और टेलीग्राम चैनल पर भी आप लोग जुड़ जाइए, क्योंकि उधर मैं अपना जो भी लाइव अपडेट है वो मैं देने का कोशिश करूंगा। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो से कुछ सीखने को मिल रहा है, काइंडली आप लोग भी मेरा वीडियो को लाइक और कॉमेंट के माध्यम से, और जो लोग नए हैं सब्सक्रिप्शन के माध्यम से आप लोग नए लोगों के पास भी पहुंचाइए, शेयर भी कीजिए। इससे मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छा अच्छा और नया नया कंटेंट लाऊंगा और लाइव अपडेट भी देने का कोशिश करूंगा। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.